JSW इंफ्रास्ट्रक्चर, वैसे दो बार आप टॉप मैनेजमेंट से मिल चुके हैं, आप कंपनी के बारे में जानते हैं। 2006 में ये कंपनी बनी थी, JSW ग्रुप की company, ports, port terminal develop करने और ऑपरेटर करने का कारोबार करती है। दूसरी सबसे बड़ी कमर्शियल घरेलू पोर्ट ऑपरेटर है ये। और कंपनी के नतीजे आए थे वीकेंड पर, नतीजे पहले मैं आपके सामने रख दूं। शानदार रिजल्ट्स कंपनी ने पेश किए। आय में 28 परसेंट की बढ़त आई है, आंकड़ा पहुंचा है 848 करोड़ पर। कामकाजी मुनाफा यानी कि एबिटा 32 परसेंट बढ़कर चार सौ बावन करोड़ पर पहुंचता हुआ, मार्जिन बावन परसेंट से बेहतर होकर ये पहुंचे हैं सवा तेरह परसेंट, साढ़े तेरह परसेंट की रेंज में। और मुनाफा देखिए क्या गजब की ग्रोथ आई है, पचासी परसेंट बढ़कर एक सौ चौंतीस करोड़ से दो सौ छप्पन करोड़ पर। ये है नंबर्स आपके सामने। आइए कंपनी के CFO ललित सिंघवी साहब हमारे साथ कार्यक्रम में शामिल हो चुके हैं हमारे स्टूडियो में। इस वक्त आप कंपनी के होल टाइम डायरेक्टर और CFO हैं। जोधपुर यूनिवर्सिटी से सर ने बीकॉम की डिग्री ली है, सी इंस्टीट्यूट के भी आप फेलो मेंबर हैं, 2015 से कंपनी के साथ हैं। सिंघवी साहब बहुत बहुत स्वागत है आपका सर, धन्यवाद स्टूडियो में आने के लिए, हमें दर्शन देने के लिए। सर सबसे पहले तो बहुत ही गजब तोड़ फोड़ नंबर्स आए। आमतौर पर हमने एक ट्रेंड देखते हैं, लिस्ट होने के बाद कंपनी के रिजल्ट थोड़े डिले आने लगते हैं, क्योंकि कई बार लोग सोचते हैं कि आईपीओ आने के पहले कंपनी की परफॉर्मेंस थोड़ी बढ़िया दिखाई जाती है, बाद में दो चार छः तिमाहियाँ धीमी रहती है, फिर वापस रफ्तार पकड़ती है। लेकिन आपके तो गजब ऑलराउंड परफॉर्मेंस आई है सर, कहाँ से?
नहीं अनिल जी, ऐसा है कि हम लोग इंफ्रास्ट्रक्चर बिजनेस में है, पर्टिकुलरली पोर्ट बिजनेस में है, जहां अपना जो एबिटा रेवेन्यू काफ़ी स्टेडी रहता है, तो उसमें ऐसे वॉलेटिलिटी नहीं आती है कि एक बार बहुत ज़्यादा आ गया और एक बार बहुत कम आ गया।
जी, ओके,
तो और हम लोग कंसिस्टेंटली परफॉर्म कर रहे हैं। मैंने जैसा बताया कि हम लोग चालू है 2006 से, हम लोगों की 22 परसेंट सी ग्रोथ रही है और वो कंसिस्टेंट ही रही है।
अच्छा, 2006 से ये ग्रोथ चल रही है, क्या बात है।
तो आ, हाँ, आज तक अगर देखें लॉन्ग टर्म बेसिस पे, हो सकता है एक दो साल में कम ज़्यादा आई है, पर बाईस परसेंट की हमारी सी ग्रोथ रही है और वो हम लोग मेंटेन करने का
हम्म हम्म, ठीक बात है, ओके। और ये सी ए जी आर बाईस परसेंट की ग्रोथ, रेवेन्यू, प्रॉफिट, एबिटा सब में लगभग लगभग लगभग
लगभग रही है। वो कभी कभी इंटरेस्ट डेप्रिसिएशन ज़्यादा होगा अगर हम कोई प्रोजेक्ट स्टेज पे हैं, क्योंकि क्या होता है कि ये प्रोजेक्ट लगाते हैं, तीन चार साल लगते हैं पोर्ट लगने में, फिर रैंप अप होता है।
ठीक बात है। हम्म हम्म
तो ग्रीनफील्ड पोर्ट के जब अगर बड़ा इन्वेस्टमेंट गया तो डेप्रिसिएशन उसकी वजह से थोड़ा सा कम आ सकता है, पर जैसे ही वो चालू होता है पोर्ट, वापस वो पिकअप कर लेता है।
हम्म तो इस तिमाही की खास बातें क्या रही सर?
तो इस तिमाही में ऐसा है कि सर हमारी जो आ, आ, आप देखेंगे कि कार्गो ग्रोथ हुई है सत्ताईस परसेंट, उसमें हमारे जो जयगढ़ और धरमतर पोर्ट हैं उसके अंदर हमारे करीब 34-35 परसेंट की कार्गो ग्रोथ हुई है और वो सबसे ज़्यादा हमारा एबिटा वही यही पोर्ट देते हैं, क्योंकि यहाँ पे हमारा रेवेन्यू शेयरिंग नहीं होता है, ये ग्रीनफील्ड पोर्ट है।
ओके, हम्म हम्म
और दूसरे भी हमारी कैपेसिटी यूटिलाइजेशन पारादीप पोर्ट्स पे और हमारा जो कंटेनर टर्मिनल है उनकी यूटिलाइजेशन भी काफ़ी अच्छी रही है, जो अभी हाल ही में चालू किए गए थे।
हम्म हम्म
तो कुल मिला के कार्गो ग्रोथ अच्छी रही और उसी उसके साथ में रेवेन्यू ग्रोथ भी अट्ठाईस उनतीस परसेंट रही, इबिटा की ग्रोथ थर्टी थ्री परसेंट रही।
तो एक तरह से आपकी वॉल्यूम ग्रोथ भी आ रही है, साथ में आप रियलाइजेशन भी बेहतर कर रहे हैं।
राइट।
अगले छः महीने के लिए किस तरह का आउटलुक आपको दिखता है, दोनों प्राइसिंग के लिहाज से भी और वॉल्यूम ग्रोथ के लिहाज से भी?
देखिए, अभी हमारा जैसे इबिटा आया है करीब 990 करोड़ का, छः महीने की बात करेंगे तो, है ना।
छः महीने का, छः महीने का। हम्म।
और हमेशा टिपिकली हमारा सेकंड हाफ फर्स्ट हाफ से बेटर रहता है।
अच्छा।
उसके दो रीजन है, एक तो सेकंड क्वार्टर Monsoon का पीरियड होता है, तो पोर्ट के ऑपरेशंस कई बार अगर हैवी रेन्स है या साइक्लोन है तो कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत इफेक्ट आता है।
हम्म। हम्म। करेक्ट। हम्म।
तो ट्रेडिशनली हमने देखा है कि सेकंड क्वार्टर कम होता है। और, आ, आ, और फिर सेकंड हाफ जो है उसके अंदर हमेशा आठ से दस परसेंट हमेशा नेचुरली ग्रोथ रहती है। और फोर्थ क्वार्टर में जाके कुछ हमारे जो एम जी टी होते हैं, मिनिमम टेक और पे, उनकी बिलिंग हमेशा फोर्थ क्वार्टर में होती है। तो सेकंड क्वार्टर थोड़ा सा इससे अपन एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि बेहतरी आने का है जो हमने फर्स्ट हाफ में किया है।
आमतौर पर कितना परसेंट बेहतर होता है जनरली फर्स्ट हाफ और सेकंड?
आप, आप देख सकते हैं कि आठ से दस परसेंट तो आपका सेकंड हाफ बेटर होता है हमारे फर्स्ट हाफ से।
आठ से दस परसेंट बेहतर होता ही है। तो आ, जो मुझे याद आ रहा है कि आपके पास आ, दो तो पोर्ट हैं और बारह टर्मिनल्स, राइट?
सात, सात टर्मिनल है और दो पोर्ट हैं जी।
सात टर्मिनल, दो पोर्ट है। नए किस तरह के पोर्ट्स या टर्मिनल्स जोड़ने का प्लान है आपका अगले छः महीने में? कोई आ, और एक्सपांशन पर काम कर रहे हैं सर?
जी, एक तो हम जैसे हमारे जो एग्जिस्टिंग ग्रीनफील्ड पोर्ट हैं वहाँ पे हम जो एलपीजी टर्मिनल डाल रहे हैं जयगढ़ पोर्ट में, हमारे कंटेनर टर्मिनल की कैपेसिटी काफ़ी बढ़ा रहे हैं।
हम्म। जी।
तो ये दो तो हमारा ब्राउन फील्ड टाइप्स के एक्सपेंशन हो गए।
हम्म।
फिर हम लोगों ने तीन बिड लगा रखी है गवर्नमेंट के मेजर पोर्ट्स पे, वो अभी ओपन होनी है, तो उसमें से अभी रिजल्ट आने पे मालूम पड़ेगा कि हमारे को क्या मिलता है, तो वो सब छः महीने के अंदर होना है।
हम्म। हम्म।
प्लस हम दो ग्रीन फील्ड पोर्ट की बात कर रहे हैं, एक उड़ीसा में और एक कर्नाटका में, तो उसमें गवर्नमेंट की अप्रूवल्स पे काम चल रहा है, तो वो दोनों ही हमारे को मिलने की पूरी पॉसिबिलिटीज़ है।
हम्म।
और आ, क्योंकि एक में हम लोग एच वन आए हुए हैं, जो हमारा रेवेन्यू शेयरिंग होता है उसमें, तो कर्नाटका में उसका काम चल रहा है।
हम्म। ठीक बात। हम्म।
और जटाधार पोर्ट जो है हमारा उड़ीसा में है, वो कैप्टिव पोर्ट है, स्टील के प्लांट आने से की वजह से वो हमको मिल रहा है, तो वो दोनों ही हमारे आने हैं।
हम्म। अच्छा, एक चीज़ और आपकी जो नतीजों के साथ साथ एक मैंने पूरी डिटेल्स देखी, उसमें एक अनाउंसमेंट भी था आपने फुजेरा, यहाँ पर एक मैरिन ऑयल टर्मिनल कॉरपोरेशन, इसका कुछ एग्रीमेंट क्या अक्वायर कर रहे हैं आप, ये क्या एक्विजिशन है, कितना निवेश आप वहाँ कर रहे हैं, इससे फ़ायदा क्या होगा कंपनी को, ये ज़रा समझाएं सर।
अच्छा, फुजेरा ऐसा है कि फुजेरा वर्ल्ड का सेकेंड लार्जेस्ट बंकिंग टर्मिनल है। सबसे ज़्यादा बंकरिंग का काम, जो शिप्स जो आते हैं उनके फ्यूलिंग वगैरह जो होती है, वो सिंगापुर के बाद में फुजेरा है।
मतलब? अच्छा। हम्म। अच्छा।
तो वहाँ पे ऑयल टैंक फार्म का हब है, तो बहुत बड़ा स्टोरेज की कैपेसिटी होती है वहाँ पे ऑयल की।
हम्म हम्म।
तो वहाँ पे हमने ये एक टर्मिनल मर्क्यूरिया ग्रुप है स्विट्ज़रलैंड का, उससे हमने अभी ये एक्वायर हमने फाइनल हाँ हमने ख़रीदा है।
हम्म ओके। आपने खरीदा है ये? ओके।
वो एग्जिस्टिंग टर्मिनल है, उसको हमने 187 मिलियन डॉलर में ख़रीदा है और वो आज भी 20-22 मिलियन डॉलर का एबिटा कर रहा है और 95 परसेंट कैपेसिटी पे चल रहा है।
हम्म। ओके। हम्म। तो सीधा ईपीएस एक्रीटिव है आपके लिए।
सीधा ईपीएस एक्रेटिव है। सेकेंडली वहाँ पे और गवर्नमेंट हमारे को लैंड दे रही है, तो हम आने वाले टाइम में ये बिजनेस को समझ के हम लोग उसमें फर्दर हाँ कैपेसिटी बढ़ाएंगे।
हम्म हम्म। कैपेसिटी बढ़ाएंगे।
और एक बार ये समझ में आ जाता है उसके बाद में उसका रिप्लिका हम इंडिया में भी करने वाले हैं।
हम्म।
हम लार्जली इंडिया फोकस कंपनी है, उसका एक्सपीरियंस लेके इंडिया में जो हम ग्रीनफील्ड पोर्ट डाल रहे हैं वहाँ पे भी ऑयल टैंकेज का कारोबार बढ़ाएंगे।
हम्म। तो सर ये क्या ये पहला आपका विदेश में बड़ा कारोबार, ये पहला पहला समझो या और भी है?
हाँ, JSW infra का इन्वेस्टमेंट वाइज पहला है।
अच्छा।
हम फुजैरा में दो O and M contract already कर रहे हैं। फुजैरा के दोनों पोर्ट्स हम लोग चला रहे हैं, तो हमारी प्रेजेंस फुजैरा में काफ़ी स्ट्रांग है, ग्रुप लेवल पे भी स्ट्रांग है, क्लिंकर प्लांट है, माइंस है, लाइमस्टोन की माइंस है, तो ग्रुप की काफ़ी स्ट्रांग प्रेजेंस है फुजैरा में और यहीं हमारे को ये अपॉर्चुनिटी मिली है, तो इसके हिसाब से हम
अच्छा। हम्म। हम्म। तो करीबन करीबन आपके 1500 करोड़ का निवेश है, राइट?
हाँ जी।
तो ये पैसे कुछ डेट वेट या है अपने पास में पहले से?
नहीं, हम लोग पैसा तो है, आज की डेट में 30 सितंबर को हमारे पास में 5300 करोड़ का कैश है, पर हम लोग इसके अंदर जो भी हमारी डेट इक्विटी का है 65% हम लोग डेट करेंगे, 35% इक्विटी लगाएंगे।
हम्म। हम्म।
तो हम उस नॉर्म से ही जाएंगे क्योंकि हमारे कई दूसरे प्लान्स हैं एक्विजिशन के, तो हम लोग उसके अंदर ही काम करेंगे।
ओके। हम्म। तो टू इस टू वन तो इंफ्रास्ट्रक्चर में बहुत वेल एक्सेप्टेड रेशियो।
आराम से एक्सेप्टेड है।
हम्म।
और हम नेट डेट टू एबिटा की गाइडेंस 2.5 की दिए हुए हैं और आज नेट डेट फ्री है, तो हमारे पास में स्कोप काफ़ी स्ट्रांग है आ, आ, अपना डेट लेने के लिए और ग्रोथ करने के लिए।
हम्म। हम्म। डेट लेने के लिए भी। तो ललित जी मेरे को एक सिंपल सी चीज़ बताइए कि आ, क्या तीन साल में आपकी कंपनी यहाँ से रेवेन्यू, कामकाजी मुनाफा मुनाफा दुगना कर सकती है? इतना टारगेट समझ के चले इन जनरल,
आप मान सकते हैं, मैं एग्जैक्ट नंबर नहीं देना चाहेगा, पर तीन से पाँच का अगर दायरा ले लें तो कंफर्म हो जाएगा।
मोटा मोटी मतलब एक विजन के एंगल से। हम्म।
हो सकता है वो तीन में हो जाए, क्योंकि कुछ ग्रीनफील्ड पोर्ट आते हैं उसके अंदर थोड़ा टाइम लगता है, because वो दो तीन, जैसे मैंने दो प्रोजेक्ट बताए उसमें तो तीन साल लगेंगे कर, उसको बनने में, तो उनका प्रॉफिट चौथे पाँचवें छठे में आता है।
हाँ। ओके। हम्म। हम्म। उसका असर आने में चार से पाँच साल लगेगा। ओके।
और ये जो हम एक्वायर्ड करते हैं एसेट्स या हम ब्राउन फील्ड करते हैं उसका एबिटा फास्ट आ जाता है।
हम्म। हम्म। तो जो अभी आपके पास ऑलरेडी कैपेसिटी जो एक्विजिशन है उससे तीन साल में चार साल में आप दुगना करने की ताकत रखते हैं, पोटेंशियल है, बिल्कुल ठीक बात है।
जी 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 या पोटेंशियल है। जी
और बाकी क्या इकोनॉमिक एनवायरनमेंट बहुत स्ट्रांग दिख रहा है आपको इस वक्त, इंटरनेशनली, लोकल दोनों जगह कैसे दिख रहा है?
लोकल तो एकदम स्ट्रांग है ही, इंटरनेशनल में अभी जो जियो पॉलिटिक्स के इश्यूज चल रहे हैं वो एक हैं, बट पोर्ट सेक्टर में तो हमारे को कुछ उसके अंदर दिख नहीं रहा है कि कहीं पे भी कोई इफेक्ट आता हुआ, तो उसके हिसाब से ग्रोथ काफ़ी अच्छी है।
स्ट्रांग है। हम्म। दिक्कत वाली बात। हम्म।
गवर्नमेंट का फोकस बहुत स्ट्रांग है।
हम्म।
गवर्नमेंट ने हाल ही में अनाउंस किया था कि जो हमारे पास में Two thousand six hundred million की कैपेसिटी है, उसको ten thousand million ton capacity two thousand forty seven तक लाना है। और प्लेयर्स है नहीं, गवर्नमेंट प्राइवेटाइज कर रही है, तो स्कोप बहुत ही स्ट्रॉन्ग है।
तो सर ये जो फुजेरा का एक्विजिशन है, इसका आपके फाइनेंशियल में कब से इम्पैक्ट दिखना शुरू होगा?
ये हम लोग दिसंबर में कंप्लीट कर देंगे तो अगले क्वार्टर में ही इफेक्ट आ जाएगा, मार्च वाले क्वार्टर में इसका इफेक्ट आना चालू।
नेक्स्ट क्वार्टर से, मतलब मार्च वाले क्वार्टर में इसका रेवेन्यू प्रॉफिट आना शुरू।
एब्सोल्युटली।
चलिए सर, बहुत बढ़िया, मजबूत नतीजे आपने पेश किए हैं लिस्टिंग के बाद, साथ ही ये बहुत इंटरेस्टिंग और बड़ा एक्विजिशन भी आपने किया। बहुत बहुत बधाई, शुभकामनाएं आपको इसके लिए, और बहुत बहुत धन्यवाद सर समय देने के लिए, आपने समय दिया, नतीजों पर विस्तार से बात की।
धन्यवाद अनिल जी, thank you.